मध्य प्रदेश साइड में एक राज्य पड़ता था, उस राज्य का नाम था महोबा। कौन सा राज्य था? महोबा नाम कर का एमपी और यूपी वाले बॉर्डर पे एक राज्य पड़ता था। और यहाँ पर एक राजा था, उस राजा का नाम था परमार्दी देव चंदेल। क्या नाम राजा का? परमार्दी देव चंदेल। और परमार्दी देव चंदेल कहाँ का राजा है? महोबा। कहाँ का राजा? मध्य प्रदेश वाली साइड में महोबा नाम की जगह पड़ती है और वहां का एक राजा है परमार्दी देव चंदेल। ये बात पृथ्वीराज की सेनाएं कहीं से आ रही थी, तो पृथ्वीराज की सेना में कुछ सैनिक घायल थे, किसी युद्ध में लौट के वापस आ रही थी तो घायल सैनिक थे। अच्छा, घायल सेना होगी वो तेज गति से चलेगी या धीमे धीमे चलेगी? तो पृथ्वीराज की बाकी सेना निकल गई, घायल सैनिक बेचारे थोड़े धीमे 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 पीछे आ रहे थे। परमार्दी देव चंदेल को भगवान जाने क्या दिमाग में आई, उसने उन घायल सैनिकों को पकड़ के मार दिया। तो पृथ्वीराज ने कहा यार तेरा तो कुछ बिगाड़ ही नहीं रहे थे, घायल सैनिक और थे, चुपचाप आ रहे थे, तू मार कैसे सकता है ऐसे? और पृथ्वीराज ने बदला लिया, उसने कहां पर अटैक कर दिया बाद में? महोबा। तो पृथ्वीराज के और परमार्दी देव चंदेल के बीच कौन सा युद्ध होता है? महोबा पे कब्जा करता है और अपने एक बंदे को कहता है भाई तू महोबा संभाल ले। तो जिस बंदे को महोबा छोड़ के आया था उस बंदे का नाम था पंजवंद राय। क्या नाम है उस बंदे का? क्या नाम है? तो महोबा का एडमिनिस्ट्रेटर किस आदमी को बना दिया गया? पंजवंद राय है ना, अपने जयपुर का राजा था। तब जयपुर को जयपुर नहीं बोलते, जयपुर को बोलते आमेर। क्या बोलते थे? और पृथ्वीराज की एक बहन की शादी इस पंजवंद राय के साथ हो रखी थी। पंजवंद राय बहन ही और हो गया, तो ये लड़ने के लिए साथ गया हुआ था। तो युद्ध जीते, जीतने के बाद महोबा पे कब्जा किया और कब्जा करने के बाद कहा जीजा जी आप यहीं, आपको नहीं चलना साथ में, आप संभालो। तो महोबा किसको संभलवा दिया गया था? पंजवंद राय। याद रहेगी बात है? अच्छा, इस युद्ध को ना तो इसलिए याद किया जाता है कि पृथ्वीराज जीता था, ना इसलिए याद किया जाए कि परमार्दी चंदेल हारा था, ना इसलिए याद किया जाए कि वहां पे किसको छोड़ के आए थे? पंजवंद राय। वास्तव में यह युद्ध दो बहादुर सेनापतियों के लिए याद किया जाता है जिनके नाम थे आल्हा और उदल। क्या नाम थे? ये परमार्दी देव चंदेल के सेनापति है। किसके सेनापति है? परमार्दी देव चंदेल के सेनापति है, जो युद्ध में लड़ते हुए वीर गति को प्राप्त हुए थे। परमार्दी देव चंदेल हारा है, आल्हा और उदल लड़ते हुए मारे गए थे। लेकिन यह शायद अपनी राजस्थान की संस्कृति की विशेषता है, हमने उन लोगों को कम याद किया जो युद्ध में जीते थे, हमने उन लोगों को ज्यादा याद किया जो भले हार गए थे पर संघर्ष किया था। अपने तमाम सेनापतियों के नाम जो आपके मुंह पे होंगे वो सारे हारे हुए सेनापति रहे होंगे। गोरा बादल, जयमल पत्ता, जैता कुंपा, आल्हा उदल, सारे के सारे हारे थे। लेकिन हम कहते हैं भाई हार भले ही गए हो, लेकिन ऐसे युद्ध में जिसमें मौत निश्चित हो, लड़ना भी तो कलेजे का काम है। दिख रहा था कि यार सामने वाली सेना बड़ी है, उसके बावजूद ये लोग लड़े थे, और एक बार तो सामने वाली टीम के छक्के छुड़ा दिए थे इन लोगों ने। तो वैसे वैसे इस युद्ध में बेहतरीन तरीके से कोई लड़ रहे थे, तो कौन लड़ रहे थे? आल्हा और उदल। किसके सेनापति है?
पंद्रह बीस स्टार लगा के लिखो। ऐसा कहते हैं कि इस युद्ध से पहले परमार्दी देव चंदेल के दरबार में आल्हा और उदल रहते थे और किसी बात को लेके आल्हा उदल की परमार्दी देव चंदेल से लड़ाई हो गई, आपस में नहीं बनती, राजा के साथ सेनापतियों की बनती नहीं, इसलिए ये परमार्दी देव चंदेल का दरबार छोड़ के जयचंद के पास चले गए, दूसरे किसी राजा के पास में जाके रहने लगे। जब लड़ाई हुई थी उस समय यहाँ पे महोबा के अंदर रहते नहीं थे। महोबा पे जब पृथ्वीराज का आक्रमण होने वाला था तो परमार्दी देव चंदेल को लगा कि यार पृथ्वीराज से लड़ने के लिए सेना बड़ी चाहिए और अपने सबसे अच्छे सेनापति कौन है, आल्हा और उदल, और वो तो अपने से नाराज होकर महोबा में रहते नहीं, वो तो महोबा से बाहर रहते हैं। तो उसने आल्हा और उदल के पास में लेटर भेजा कि आल्हा और उदल जो हो गई वो बात तो हो गई, उस बात को तो अब छोड़ो और प्लीज अब महोबा की इज्जत का सवाल है, तुम लोग आओ और आके मेरी तरफ से लड़ो। आल्हा उदल ने मना कर दिया। आल्हा उदल ने हम नहीं आएंगे, तेरे साथ कौन लड़े, तू खुद हमसे लड़ाइयां करता था, तेरे से तेरे चक्कर में देश छोड़ के दूसरे देश में आगे बैठना पड़ रहा है और हम तेरी तरफ से लड़ने के लिए नहीं आए। ये बात आल्हा उदल की मम्मी को पता चली। मम्मी ने आके कहा कि नहीं आल्हा उदल, इस समय जब हमारा देश दुश्मन के हमले का सामना कर रहा है, इस समय जब हमारे देश पर खतरा मंडराया हुआ है, तब आपस की लड़ाइयों पर ध्यान नहीं देना। इस समय जब मातृभूमि की रक्षा का सवाल उत्पन्न हो रहा है तब लड़ाई करनी चाहिए, मातृभूमि की रक्षा सबसे पहले की जानी चाहिए, इसलिए लड़ो तुम। उन्होंने कहा कि पर परमार्दी देव चंदेल के साथ क्यों लड़े, लड़ लेंगे हम और किसी युद्ध में लड़ लेंगे, पर इस परमार्दी देव चंदेल से हमारी बनती नहीं, इसके साथ जाके क्यों लड़े। उस मां ने पुनः कहा कि एक बार कौरवों को दुश्मन ने घेर लिया था। कौरव कौरव थे, कौरव सौ भाई कहीं पे लड़ने के लिए गए और उनको दुश्मन ने घेर लिया, दुश्मन मार देता। यह बात युधिष्ठिर को पता चलती है। युधिष्ठिर ने अर्जुन और भीम को कहा कि अर्जुन और भीम जाओ और जाके कौरवों को बचाओ। अर्जुन भीम ने कहा भैया दिमाग खराब है, ये कौरव जो डेली ये योजनाएं बनाते हैं कि पांडवों को कैसे मार दिया जाए, जो भिन्न भिन्न तरीकों से हमें मारने की कोशिश करते हैं, इनको बचाने जाएं, ठीक है पापा कट जाएगा, मर जाएंगे सारे के सारे। युधिष्ठिर ने कहा कि नहीं भीम, जब हम आपस में लड़ते हैं तो हम पांच हैं, वो सौ है। जब कोई तीसरा पक्ष लड़ेगा, वयम पंचम अधिकम सतकम, वयम पंचम अधिकम सतकम, वयम मतलब हम, पंचम मतलब पांच, अधिकम मतलब अधिक है, सौ से, सौ से पांच ज्यादा है, मतलब कितने हो गए टोटल। जब हम आपस में लड़ते हैं तो वो सौ अलग है, हम पांच अलग है, लेकिन तीसरा लड़ने आएगा उस दिन हम एक सौ पांच है। घर की लड़ाइयों का फायदा को तीसरा पक्ष उठाना, इसलिए हे आल्हा उदल, इस समय आपस के मनमुटाव को देखने का समय नहीं है। इस समय केवल मातृभूमि की रक्षा की जानी चाहिए, जाओ लड़ो तुम। इसलिए मुझे अक्सर लगता है कि राजस्थान के बारे में एक जो स्टेटमेंट बोला जाता है कि राजस्थान वीरों की धरती है, किसकी धरती है? इस स्टेटमेंट को उल्टा कर दिया जाना चाहिए। राजस्थान वीरांगनाओं की धरती है। किसकी धरती है? अपनी यहां की महिलाएं इस कदर बहादुर हुई थी, कोई माताएं, बहनें, पत्नियां, बेटियां इतनी बहादुर हुई कि पुरुष बहादुर हो गया। वरना पुरुष में पूरी दुनिया में लक्षण ज्यादा होते नहीं है।
महिलाएं ज्यादा लक्षण वाली थी, इसलिए पुरुषों में लक्षण मिल गए। इसलिए केवल अपने ही साहित्य में इस प्रकार की चीजें मिलेगी। लोग कहते हैं कि साहित्य समाज का दर्पण होता है, जैसा समाज होता है वैसा ही क्या होता है, साहित्य। तो आप कभी इंग्लिश की बुक्स उठाइए कोई, या किसी भी दूसरी भाषा की, फ्रेंच की बुक उठाइए, हिंदी संस्कृति उठा लीजिए आप, और उसमें महिलाओं का वर्णन पढ़िए किस प्रकार का है। महिलाओं का वर्णन दुनिया की तमाम भाषाओं में तब तब आया है, या तो श्रृंगार की बात की गई, मतलब सुंदरता की बात करनी हो तो महिला का वर्णन है, या प्रेम कि प्रेम की बात करनी हो तो महिला का वर्णन है। ये एकमात्र हमारी भाषा है जिसमें वीरता के संदर्भ में महिलाओं का वर्णन है। ये केवल हमारी भाषा जिसमें इस प्रकार के दोहे हैं कि सूत मरियो हित देश में हरख्यो बंधु समाज। सूत मतलब होता है बेटा, सूत मतलब क्या होता है? सूत मरियो हित देश में, बेटा देश के हित में मर गया। हरख्यो बंधु समाज, हरखना मतलब होता है राजी होना, हरखना मतलब क्या होता है? राजी। हरख्यो बंधु समाज, भाई बंधु समाज के लोग गौरवान्वित महसूस करते हैं कि हमारा जो बेटा, हमारा जो भाई था वो देश के काम आया, किसी देश की रक्षा के लिए लड़ता हुआ मरा। ऐसी बात है, आज अपने आसपास का भी कोई शहीद होता है तो अपने को ठीक है उसकी मृत्यु का दुख है, पर एक वो अलग प्रकार का फील होता है कि यार हमारा जो भाई था वो किसके लिए काम आया, देश के लिए। मरने का क्या है, आदमी जोर से खिलखिला के हंसे मर जाए। मरने का क्या है, रोड क्रॉस कर रहे हैं गाड़ी वाला ऊपर चढ़ा जाए, पर वो वाली मौत एक अलग है जब आप देश के लिए लड़ते हुए मारे जाते हैं, कि सबको अच्छा लगता है। सूत मरियो हित देश में हरख्यो बंधु समाज, माने हरखी जलम दे न जतरी हरखी आज। माने हरखी जलम दे, माँ ने जिस दिन इसको पैदा किया था तब भी इतनी राजी तो नहीं हुई थी जतरी हरखी आज, उससे ज्यादा आज राजी है कि कम से कम दूध को लज्जित तो नहीं किया, मैंने जो दूध पिलाया था उसको तो कम से कम आज चुका क्या है, उस ऋण को तो चुका क्या है। ऐसे दोहे केवल और केवल अपने, इसके अलावा कहीं नहीं मिले। ये दिखाता है कि हमारी महिलाएं इस कदर बहादुर थी। आल्हा ऊदल की मम्मी सिखाती है कि आपस की लड़ाइयों का फायदा कभी भी तीसरा पक्ष उठाना। और ऐसी माएं थी, ऐसी माएं कह के बेटी, पता था मां को पृथ्वीराज की सेना बड़ी है, उस युद्ध में जाओगे तो मरने के चांसेस ज्यादा है, उसके बावजूद वो भेज रहे कि नहीं जाओ, ये कलंक नहीं लगना चाहिए। जिस दिन महोबा पर आक्रमण हो रहा था, महोबा के दो बेटे कहीं साइड में जाके बैठे हुए थे। दुनिया याद करेगी कि जब महोबा पे पृथ्वीराज चौहान ने याद किया था, तब उस युद्ध में पृथ्वीराज चौहान के खिलाफ लड़ने वाले दो बहादुर थे, तो कौन थे? इस महोबा के युद्ध में पृथ्वीराज के योगदान को कोई नहीं जानता। इस महोबा के युद्ध को केवल किस लिए याद किया जाता है? आल्हा ऊदल यूपी एमपी के घर घर में गाए जाते हैं। बच्चे बच्चे को आल्हा ऊदल की कहानियां याद है उस साइड के अंदर। आल्हा खंड उदल खंड चलता अनपढ़ से अनपढ़ आदमी को वो गा के सुना देगा आपको। तो के एक, एक युद्ध और उन बंदों की आज दिन तक हम बातें करते हैं। कब का युद्ध है? 1100 कब का युद्ध है? अब क्या चल रहा है? 2022। हजार साल बीत गए। भींतड़ा जैसी गीतड़ा रह जैसी, दीवारें गिर जाएगी, मकान बना के जाओ, किले बना के जाओ, एक दिन गिर जाएंगे। गीतों में गाए गए तो उसके बाद कभी भी भुलाए नहीं जाएंगे। वो चीजें हमेशा क्या रहेगी? अमर। आल्हा ऊदल क्या हो गए? अमर हो गए।